बॉग लिजाड बाकि सभी नॉन साप्पिंट प्रियाटरी स्पेसिज के तरह बॉग लिजाड भी एक खतरनाक प्रियाटरी स्पेसिज है और बॉग लिजाड कितना खतरनाक है यह आप लोग स्टिंग फ्लाई से पूछ के पता लगा सकते हो कि अगर स्टिंग फ्लाई एक बॉग लिजार्ड को देख लेता है तो उसका एक्स्प्रेशन क्या होगा मुझे अपने घर जाना है लेकिन गाइस बॉग लिजार्ड का बॉड़ी उसी तरह डिजाइन है कि वो इजी लिस्टिंग फ्लाई का सिकार कर पाए तो चलिए कई पता लगाते ही कि बॉग लिजार यानि छूपकली जैसे दिखने वाले बॉग लिजार्ड चूपकली जैसे दिखने वाले इलिएन स्पेसिस है जो कि स्ठिंग फ्लाई जैसे इंसेंग टाइप इलिएन्स का सिकार करते है बॉग लिजार्ड का बड़ी छूपकली जैसा है जिसमें आमें white, red और black color scheme देखने को मिलता है उसका हाथ फेर और पूझ तीनों नोकिले है और उसके निमिटर्स का सिंबल उसके गले के पट्टी में मौझूद है और इसके पावर्जन अबिलेटिस के बारे में बात करते हैं इसके पास एनाट स्मेलिंग अबिलेटी है जिसके मदर से ये बहुत इजीली स्टिंग फ्लाई को स्मेल कर सकता है ये एक एलो कोलर का फोग रेलेज करता है जोकि स्टिंग फ्लाई के स्टिकी मेटरल्स को इलिमिनेट कर सकता है उसके एनाट स्ट्रेंद को हम लोगों ने तब देखा था जब इसने इजी ली वाटर हजट को फेक दिया था और उसके इनाट स्मेलिंग अबिलिटी को हम लोगों ने तब देखा था जब वो अंडर टाउन में बेन को ट्राक करने में सक्सिस्पुल हो गया था और उसके पॉंजे इतने स्ट्रंग होते ही कि वो आरां से एक स्पेसिप के निचे लटक सता है अगर इसके विकनेस की बाद क्या जाए तो ये प्रेड़ाटरी स्पेसिस सॉक्सवाज के इलेक्टर सिटी के आगे बहुत विक है ये प्रेड़ाटरी इलिन बेंटेन ओम्निवो सिरीज के कई एपिसोड्स में आप्योर हो चुका है और इस सिरीज में बोगष इस्टिंग फ्लाई के साथ फाइट किया है और कभी सॉक्सवाज के साथ और कभी wild mode के साथ तो कभी hit blast के साथ और Benton Omio series के इन episodes में हम लोगों ने जेड को इस species में transform होते हुए देखा है जेड के अलाबा खाइबर का पानुंसियान भी इस predatory species में transform हुआ है बॉग lizard का नाम combination है बॉग और lizard का जहां बॉग छोटी छोटी inserts को represent करता है वही lizard छुपकली जैसे दिखने वाले जिवों को represent करता है और Predators and Prey Part 1 एपिसोड में रूख ने बॉग lizard के नाम को reveal क्या था तो गाइस बॉग lizard के बारे में आप लोग आपना opinion नीचे comment करके ज़रूर बताना और वीडियो पसंद आये तो वीडियो को एक लाइक चरूर करना और हो सके तो चैनल को भी सस्क्राइब कर देना So see you soon